जिंदगी सुंदरता और पैसा और बढ़िया घर या बढ़िया घराना चारों चीजों से नहीं चलती, क्योंकि तुम दो roommate बनने वाले हो। roommate में आपकी सबसे बेसिक चीजें जो होती हैं ना, वो आने वाली हैं, क्योंकि तुम लिटरली कमरा शेयर करोगे। Arranged marriage में how to select, ये मेरे पास काफ़ी बार प्रॉब्लम आ चुकी है, how to select the right partner. अगर आप arranged marriage में you know participate कर रहे हो तो राइट partner कैसे जाने, कौन है, कैसे सेलेक्ट करें, ठीक है। इस पर ढंग से बात करते हैं। अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम है, इंस्टाग्राम पे जाओ एट मनसूत्रा, अपनी प्रॉब्लम भेजो, लिखो उसको। दूसरी चीज़ ज़रूर करो, अगर आपने ये बुक नहीं पढ़ी है, द रूडेस्ट बुक एवर, तो जाओ अमेजॉन और फ्लिपकार्ट इस बुक को खरीदो, अभी खरीदो और पढ़ो, पढ़ो, सोचो। मैं नहीं कह रहा सारे चैप्टर्स हो सकता है हेल्पफुल हो, नहीं होंगे, एक चैप्टर तो हो सकता है आपका दिमाग कहे हाँ ऐसे तो मैं सोचता नहीं था, या मेरी थिंकिंग इस हर गलत थी, या हो सकता है आपको बुक चैलेंज करे। अब हम बात करने वाले इसके बारे में। देखो दोस्त, arranged marriage की अगर हम बात कर रहे हैं, जब भी आप बात करने वाले हो एक इंसान से, आपको सिंपल सी बात एक्सेप्ट करनी है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा हैवी डीलिंग होने वाली है of lies. I am not talking about parents, blah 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 blah, मैं talking, I am talking about a person. Lying के पीछे क्यों, वाई वुड पीपल लाई, ये भी हो सकता है। मैं नहीं कह रहा हर केस में लाइंग होने वाली है, आपको जनरल केसेस में आपको यहाँ पे अज्यूम करना है, बिकॉज पहला, that person is a stranger. Stranger जब किसी भी रूम में मिलते हैं, हम अपनी प्राइवेट इंफॉर्मेशन जितनी ज़्यादा प्रोटेक्ट कर सकते हैं हम उस पर फोकस करते हैं, तो हम उतना ही लेट आउट करते हैं जितना हमें लगता है फीजिबल है या परमिसिबल है हमारे हिसाब से हम दूसरे को दे सकते हैं। वो इंसान इंटेंड नहीं कर रहा, वो इंसान सेल्फ प्रिजर्वेशन के लिए उसके पास बचा जो टूल है वो वही है। दूसरा रीजन क्या है लाइंग का, यहाँ पे एक लड़का और लड़की बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं दोनों पार्टनर्स ये बेचना चाहते हैं, वी वांट टू सेल कि हम, I am a very good candidate. जब आप फोन पर बात करोगे, कोई इंसान आपको ये नहीं बताने वाला, सुनो यार तुम मुझसे बात कर रही हो, ये है मेरी ज़िंदगी की ट्रू स्टोरी। अगर ये कोई कर दे तो मैं कहूँ सबसे ज़बरदस्त लौंडा या लड़की है। तो मैं कहा भाई मेरी ज़िंदगी की ट्रू स्टोरी सुन लो भाई, मैं नहीं चाहती या चाहता तुम्हें अंधेरे में रखना, सच ये है, ये मेरा past है, and this is not my future nor my present. My present mindset is this, that is why I am choosing arranged marriage, because in the future I want to go here. काश ऐसी कॉन्वर्सेशन ओपननेस और ऑनेस्टी के साथ हम कर पाएँ, बट करते नहीं है लोग। हम एक्साइटमेंट में पेट में हमारे बुलबुले फूट रहे होते हैं क्योंकि हमने लड़की की फोटो देखी होती है, लड़की लग रही है सुंदर, आवाज़ सुनी लड़की की, हमारे मन में आता है क्या सबसे बेसिक रिस्पॉन्स जब हम एक लड़की से बात कर रहे हैं वो क्या हुआ, मुझे इसको इंप्रेस करना है या फिर मुझे कूल दिखना है एटलीस्ट इस कॉन्वर्सेशन में।
That is a insanely big fuck up जो आप अपनी जिंदगी के साथ कर रहे हो, क्योंकि आप यहाँ पे डेटिंग गेम में नहीं हो। दिस इज नॉट कि तुम्हें क्वालिफाई होना है for this girl to date you. ना मेरे दोस्त, डेटिंग में ब्रेकअप हो जाता है अगर वर्क ना, वर्कआउट ना करे कोई चीज़। शादी में क्या करोगे? लेट्स से तीन चार साल में बच्चा भी हो गया, अब क्या करोगे? चार साल में जब रियलिटी पता चले कि अरे यार ये चीज़ वर्क नहीं कर रही, तब तो कूलनेस सब घुस जाएगी ना। कूलनेस तीन से छह महीने में घुस जाती है। किसी भी इंसान के साथ आप चाहे डेट कर रहे हो, जितने भी आप स्टार्टिंग में कूल थे सब घुस जाएगा, क्योंकि हर चीज़ की एक्सपायरी डेट है ह्यूमन एक्सपीरियंस में। दुनिया में सबसे खूबसूरत चीज़ जो अपने दिमाग में सोच सकती हो, सोच सकते हो या सोच सकती हो, वो इमेजिन कर लो। चाहे ताजमहल हो, चाहे कोई पहाड़ हो, चाहे कोई नदी हो, चाहे लेक हो, जब उसको जाओगे ट्रैवल करने के लिए टूरिज्म के पर्पज से, तो लगेगा भाई हम जन्नत में आ गए। उसी के बगल में एक घर खरीद लो, जब रोज सुबह उठ के खिड़की से देखोगे वो है ना, तीन महीने बाद कहोगे भाई हटो यार, जाएँ वापस शहर में। समझो हमारा ह्यूमन ब्रेन ऐसे वर्क करता है, जब हम किसी चीज से फेमिलियर हो जाते हैं तो दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज भी तुम ऊब जाओगे उससे और बोर हो जाओगे, अनलेस तुम as a consequence of your actions उस इंसान को इंप्रेस कर पाते हो बाय परफॉर्मिंग। हो सकता है वर्क रिलेटेड, हो सकता है इंटेलेक्चुअली, तब स्टिमुलेशन बढ़ता है। intellectual स्टिमुलेशन जो चीज है ना, वो बड़ी लॉन्ग टर्म है। लुक्स चले जाते हैं, intellectual अगर स्टिमुलेशन नहीं है तो दूसरा partner सडनली फील करने लग जाएगा यार इससे बात करने में मजा नहीं आता, मैं इससे लॉन्ग कॉन्वर्सेशन ही नहीं कर पाता या कर पाती, या फिर मैं अगर इससे intellectual कॉन्वर्सेशन करना होता हूँ तो इसका कोई इंटरेस्ट ही नहीं इन चीज़ों पे, ये सिर्फ सुनती रहती है या सुनता रहता है, हूँ हूँ करता रहता है। ये सब प्रॉब्लम्स आती हैं लोगों की लाइफ में, समझो। तो सेकंड चीज़ हम क्या करते हैं भैया, हम कूल बनने चले जाते हैं, जिसकी वजह से हम क्या करें, अपनी ट्रू आइडेंटिटी हाइड करने लग जाते हैं। हम एक्चुअल डिटेल्स जो हमें देनी चाहिए ये इस अग्रीमेंट में घुसने से, घुसने के लिए जो कि नेसेसरी है, जैसे कि भाई मेरी कितनी relationships रही थी, तुम्हारी रिक्वायरमेंट्स क्या है रिलेशनशिप में, तुम क्या सीख कर रहे हो, तुम्हारी कितनी relationships रही थी, तुम्हारा इस वक्त करंट सीन क्या है, क्यों arranged marriage सीख कर रहे हो यार, why arrange marriage, you know you are a pretty successful person. पता है किसी को चढ़ा के तुम बहुत कुछ निकाल सकते हो। एक चीज हमेशा याद रखना, गिव पीपल कॉम्प्लीमेंट जहां पे जरूरत भी नहीं है, बट उस चढ़ाने के बाद एक बढ़िया क्वेश्चन पुट करो जो कि वैलिड है। तब भी ये पूछो यार तुम इतनी खूबसूरत हो, अच्छी खासी जॉब है तुम्हारी, चाहे खराब जॉब भी हो, सेम विद लड़की, यू नो तुम इतने कूल हो यार, तुम्हारी अच्छी खासी जॉब है, ये है वो है। एंड अगेन यहाँ पे हम लाइंग यूज कर रहे हैं लेकिन ट्रूथ निकालने के लिए, डिप्लोमेसी कहते हैं इसको, ठीक है। तो why, why are you choosing arrange marriage? Because clearly तो यार रिलेशनशिप तो रही होंगी, because obviously you are cool, तुम अच्छी खासी जगह जॉब कर रहे हो, अच्छे खासे शहर में रहते हो, समझ रहे ना, इंसान को चढ़ाओ उसको अच्छा फील होगा, उसको ये भी लगे हाँ ये नॉर्मल है, बड़ा नॉर्मलाइज्ड है। तुम्हें the point of conversations in an arranged marriage या प्री arranged marriage में जो भी कर रहे हो, that is to get true information, ताकि तुम एक राइट डिसीजन मेक कर पाओ।
एंड आपको यहाँ पे एक सिंपल सा फैक्ट समझना है, ट्रू इंफॉर्मेशन बहुत ही रेयर होने वाला है कि आपको दोनों पार्टी में से कोई भी तैयार हो देने के लिए। उसके पहला रीजन मैं आपको दे सका हूं, क्योंकि हम लाई करते हैं ताकि अपने सीक्रेट छुपाने के लिए। हम नहीं चाहते आप हमारे फ्लॉज जानो, वीकनेसेस जानो, हमारी वर्स्ट साइज जानो या वर्स्ट टेंडेंसीज जानो, क्योंकि हम नहीं चाहते कोई हमें जज करे या हमें कोई रिजेक्ट करे हमारे चीज़ों के बेसिस पे। एक्चुअल में रिजेक्शन भी नहीं होता, हम जजमेंट से बचना चाहते हैं। और दूसरी चीज़, हम नहीं चाहते ये दिखाना, क्योंकि हम अपने आप को भी नहीं दिखाते ना, खुद भी तो हम डिनाइल में रहते हैं, हम अपने आप को परफेक्ट इंसान समझते हैं, हम हर कोई परफेक्ट है। प्रॉब्लम है तो कहीं ना कहीं मेरे एक्स बॉयफ्रेंड में ही रही होगा, फिर मेरे ex गर्लफ्रेंड में ही थी प्रॉब्लम, इसकी वजह से तो हमारी रिलेशनशिप ब्रेक हुआ। हमारे जितने भी रिलेशनशिप रही हैं जो टूटी वो इसलिए कहीं ना कहीं तुम अपने दिमाग में सोचते हो उनकी वजह से ही हुआ ये। तुम्हारे रिलेशनशिप में कितने दोस्त हो जाए, कितने लोग तुमसे नफरत करते हैं, तुम हमेशा ये सोचते हो ये लोग मुझसे चिढ़ते हैं या नफरत करते हैं क्योंकि इनमें प्रॉब्लम है। हाँ, तुम महान हो, यू आर परफेक्ट। तो आपको दो चीजें पहले समझनी है, एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कॉन्वर्सेशन अगर फोन पे मिल भी रहे हो कि ये सामने वाला आपको नहीं देगा। अगर आप डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहे हो तो हो सकता है बहुत जो इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अपने डिसीजंस मेक करने के लिए, वो आपको इंसान सिंपल क्वेश्चन पे आंसर नहीं करेगा, वो आपको ढूंढनी पड़ेगी, सुननी पड़ेगी, समझ रहे हो? तो make sure your questions are details seeking questions, यानी कि उनमें details हो इंसान की। तो उसके बड़े कूल way में past लाइफ के बारे में पूछो, अच्छा like what was your past life like, past life like, वो इंसान भी प्रोटेक्ट करेगा बहुत कुछ जो उसको पता है मुझे नहीं बताना, ठीक है। लेकिन तुम्हारा जॉब है डिग करना, और हो सकता है उसमें तुम्हें ट्रिंकेट्स मिलें, टेन परसेंट यहाँ पे कुछ मिला, यहाँ पे एक रेड फ्लैग मिला, और यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ मिली। तो अपनी आवाज़ में हमेशा ऐसे पूछो जैसे बनाओ नहीं उसको कि जैसे तुम्हें कुछ बहुत कुछ मिल गया है, पूछो उसके बारे में भी वैसे ही सेम टोन में जैसे तुम पूछ रहे थे, अच्छा यार तो arranged marriage क्यों? तुम्हें जब डिसीजन मेकिंग करनी होगी तब वो इंसान सामने नहीं होगा, तुम एक कमरे में बैठ के अपने दिमाग में खुद कर सकते हो, यार हमें मुझे रेड फ्लैग्स दिख रहे हैं, ये मुझे समझ नहीं आ रहा, या फिर ये इंसान बहुत कुछ छुपा रहा है, ठीक है, कुछ सही नहीं लग रहा, या फिर कुछ सच समझ में नहीं आ रहा, या फिर इंसान कुछ ज़्यादा एनिमेटेड है, या फिर इस इंसान की प्रायोरिटीज अपने आप को ही बस बताने में, और कितना महान हूं मैं, कितना ग्रेट हूं मैं, और मैं कितना कुछ उखाड़ चुका हूं और मेरी पूजा करो। तो आपको यहां पे समझना है सिग्नल्स के द्वारा, ये आपको अपने दिमाग में खुद से करना पड़ेगा विदाउट कंफर्मेशन हंड्रेड परसेंट। अगर आप ढूंढ रहे हो कि हाँ मुझे फैक्ट्स चाहिए, फैक्ट्स नहीं मिलेंगे आपको, आपको सिग्नल्स मिलेंगे, आपको हिंट्स मिलेंगे। अब कुछ चीज़ें आपको खुद भी एक्सेप्ट करनी हैं अपनी करंट arranged marriage के अग्रीमेंट के बारे में। पहली चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है दुनिया में कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं होता, इंक्लूडिंग यू, यानी कि कुछ ना कुछ फ्लॉज उनके अंदर होंगे, कोई भी परफेक्ट नहीं होने वाला। दूसरा fact, we all have a past.
सबके इंसानों की ज़िंदगी में कोई ना कोई past है, आपको ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा। You know अंधे इंसान की तरह ये एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते कि इस इंसान का past ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि भगवान ने तो मुझे इसके लिए बनाया है। तुम्हारा अगर past है तो मैं तुम्हें जज करूंगा, तुम्हें पनिश करूंगा। अगर आपको ऐसा कोई लड़का दिख रहा है, आप जीरो परसेंट राइट है उसके पास, या कोई लड़की है अगर ऐसे वाहियात बातें कर रही है तो उसके पास जीरो परसेंट राइट है और रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको जज करने की। आप सिंपल देखो भैया अपनी जिंदगी कहीं और देखो। एवरीबडी हैज अ past, ये आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा क्योंकि हम सब इंसान हैं और हो सकता है उन past में काफ़ी चीज़ें हों जो आपको समझ नहीं है कि आपकी limit of acceptance and tolerance कहाँ तक है, कितनी चीज़ों के साथ आप कूल हो और कितनी चीज़ों के साथ आप कहते हो हाँ ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, या फिर एक यहाँ पे मुझे पैटर्न दिख रहा है जो मुझे लगता नहीं इस इंसान का कभी रुकेगा, समझे? या फिर आपके दिमाग में सिंपली कुछ चीज़ें हैं कि आप एक्सेप्ट ही नहीं कर सकते, तो आपको पता है हाँ यार यहाँ पे ये चीज़ है, ये डील ब्रेकर है मेरे लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई और ढूंढो तुम। क्वालिटीज़ क्या होनी चाहिए एक इंसान में जो कि आपकी शादी में बहुत हेल्प करेंगी? क्वालिटीज़ जज करने से पहले मैं आपको एक बात कहूँगा कि अगर आप कर पाओ तो एक इंसान से थोड़ी सी लंबी बात करना, इन द सेंस कि मिनिमम तीन मंथ्स, ऑब्वियसली आइडियली मैं कहूँगा छः महीने बात करो अगर करना चाहते हो, बट आई डोंट थिंक कितने लोगों को ऑप्शंस मिलता है छः महीने का। आइडियली अगर खींच पाओ तो कम से कम दो से तीन महीना तो करो ही करो। और उसमें एक चीज़ देखो, हमेशा इंसान में विलिंगनेस टू चेंज कितनी है। अब ये हो सकता है बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रडिक्शन में जाए उस पॉपुलर सेइंग की कि इंसान को हमें ऐसे एक्सेप्ट कर लेना चाहिए जैसे वो है। ये एक्चुअली बहुत ही टॉक्सिक चीज़ है, क्योंकि अगर एक इंसान टॉक्सिक है और उसके अंदर कुछ क्वालिटीज़ हैं जो कि लेट्स से टेन चीज़ों में से पांच चीज़ें बहुत बढ़िया, पांच चीज़ें बहुत ख़राब हैं, और वो कहे कि मेरी पांच बहुत ख़राब चीज़ों को भी एक्सेप्ट करो, that's not a good thing. हमारा ह्यूमन जो भी मैं बात कर रहा हूँ या अगर आप चैनल भी देख रहे हो तो उसका पॉइंट क्या है? The reason you have curiosity is because you want to make yourself better. तो हम चाहते हैं हमारी चीज़ें जो ख़राब हैं उनको बेटर करें, हम इंप्रूव करें। तो अगर एक इंसान कह रहा है मुझे जैसा हूँ वैसे एक्सेप्ट कर लो, तो वो कह रहा है कोई स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट ही नहीं है उसके अंदर, और आपको ऐसे इंसान के पास नहीं जाना चाहिए क्योंकि उस इंसान को कहते हैं incorrigible human being, that's not a good person. So आपको देखना है विलिंगनेस टू चेंज कितनी है with the ratio of ego कितना है इस इंसान के साथ। अब इसको समझो मैं क्या कह रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से आप एक इंसान हो और आपकी एक नीड है कि यार मैं चाहता हूँ मेरा जो भी partner हो वो इंग्लिश बहुत अच्छी बोले, ठीक है, क्योंकि मेरा जो स्ट्रक्चर सोशल सर्कल है जो भी है वहाँ पे सब अच्छी इंग्लिश बोलते हैं, लेकिन अगर तुम्हारी इंग्लिश थोड़ी ख़राब भी है, would you be willing to improve it? It's a skill, life में भी तुम्हें बेनिफिट करेगा, हमारे जो बच्चे होंगे उनसे उनको भी उसकी लाइफ में भी बेनिफिट करेगा अगर हम अच्छी इंग्लिश में बात करें या उसको भी हम अच्छी इंग्लिश सिखाएं, you know it's a skill. Let's say वो इंसान कहता है मैं नहीं करूंगा, तुम्हारे मैं जैसा हूं तुम्हें मैं वैसा पसंद नहीं हूं। ये एक एग्जाम्पल था, आप इसको अब हर एस्पेक्ट में अपनी लाइफ के ला सकते हो। लेट्स से तुम्हें तुम्हें दस बजे सोना पसंद है और एक इंसान कह रहा है नहीं यार मेरे लिए चलो ना, तो यहां पे मैं एक कह सकता हूं, तुम केस रख सकते हो कि यार विलिंगनेस टू चेंज में मैं इसको कहूंगा ना, क्योंकि this does not benefit me, plus मेरा जो रूटीन है मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूं, तीसरा तुम मेरे रूटीन की रिस्पेक्ट नहीं करती। यहाँ पे हम एक कॉम्प्रोमाइज में आ सकते हैं, वो ये है कि Let's say एक महीने में एक बार I will be willing to. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि प्यार में बहुत चीज़ हेल्प करती है, एक रिलेशनशिप की इंटीमेसी में बहुत चीज़ हेल्प करती है कि इंसान अगर दूसरे इंसान के लिए कहे यार चलो ठीक है, मेरे को पता है ये चीज़ मेरे अंदर कम है, या मेरे को पता है मेरे अंदर ये आदत है जो मुझे तुम्हें इरिटेट करती है, तो मैं कितना विलिंग हूँ अपने, अपनी lifestyle या अपने दिमाग में कुछ चेंजेस लाने में ताकि तुम थोड़ा सा कंफर्टेबल फील करो। तो उस रिलेशनशिप की इंटीमेसी स्ट्रांग होती है इसकी वजह से। जैसे लड़का रिक्वेस्ट कर सकता है यार मैं कुछ सर्टेन चीज़ों के साथ अनकंफर्टेबल हूँ, let's say उसका कोई ex बॉयफ्रेंड है और वो उसका दोस्त है, तो तुम्हारे अगर शादी होने वाली, तुम सिंपल सी बात कह रहे हो कि यार मैं इससे बहुत ही अनकंफर्टेबल फील हो सकता हूँ, तो तुम्हारा सेम क्लॉज यहाँ पे भी आ रहा है, विलिंगनेस टू चेंज। क्या अगर हम शादी कर रहे हैं, can you like let go of this relationships, because in my life भी ऐसी कोई रिलेशनशिप नहीं है, मैं अपनी ex से कॉन्टैक्ट में नहीं हूँ, मैं ना रखना चाहूँगा, बट मुझे पता है ये एक रेड फ्लैग है। Let's just say that, can you change yourself in this manner. अभी तक तुम्हारी जो लाइफ रही थी कूल, बट अब इस पॉइंट से जो लाइफ होने वाली है, तुम लोग की रिलेशनशिप सबसे टाइट होनी चाहिए। इसकी विलिंगनेस टू चेंज कितना स्ट्रांग है, राइट? और आपको देखना है वो अगर 50 टू 60% है, that's a very good factor जो कि आपकी compatibility में बहुत हेल्प करेगा in long term, because that shows कि इंसान अडेप्टेबल है। ये इंसान आने वाले लाइफ में जो चैलेंजेस होंगे उसमें अपना ईगो नहीं रख देगा हर चीज में, मैं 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 नहीं करेगा बैठ के। ये इंसान अडेप्ट कर पाएगा। If anything makes sense to this human being, they are willing to take action for it. तो ये किसी भी आपके हर इंसान की पर्सनालिटी टाइप पे डिपेंड करता है। आपकी जो भी पर्सनालिटी के बेसिस पे, आपका जो भी दिमाग है उसके बेसिस पे आपकी रिक्वायरमेंट क्या होंगी अपने partner से, ये आप पूछ सकते हो। और आप पे आपको ये भी जज करना है, समझना है थोड़ा सा कि नाजायज़ चीज़ों पे आपको रुकना भी है। नाजायज़ वांट्स नहीं कि तुम घर से नहीं निकलोगी, दैट्स अ स्टूपिड नाजायज़ वांट। मैं अपने आप को जितनी राइट्स देता हूँ वो दूसरे इंसान को भी दूँ, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो, राइट? और जो चीज़ मैं उससे कह रहा हूँ करने को वो मैं भी करूँगा, तब वो वांट जायज वांट हुई, क्योंकि वो तुम पे भी अप्लाई हो रही है। काइंड ऑफ एक्सप्लॉइटेटिव हो गया ना कि मेरे लिए तुम चेंज हो जाओ लेकिन मेरे पे अलाउड है, नहीं दोस्त। एंड लास्टली मैं आपसे ये कहूँगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको past में जितना ज़्यादा एक इंसान की जितनी डिटेल में लाइफ के बारे में जान सकते हो वो पूछो। अपनी कॉन्वर्सेशंस बेवकूफ़ वाली मत रखो कि क्या खाना खाया, कहाँ गया, आज कितने रिश्तेदारों के साथ क्या बातें करी, क्या किया, बकवास नहीं। Really see how this person spends their day, what is their routine. मतलब कि अब यहाँ पे दो चीज़ों में डिवाइड हो जाता है। पहला, जो इसकी ड्यूटीज हो गई, अब इसको जॉब पे जाना है, वो उसको जाना जाना है, ये अगर चाहेगा या ना चाहेगा, या चाहेगी या ना चाहेगी, इसको करना ही करना है। तुम्हें यहाँ पे देखना है इसके actions, डिसीजंस और choices लाइफ के past में क्या है, कैसे जीता आया है, क्या choices रहे हैं, क्या actions रहे हैं। तो इसलिए जितनी history में past में बातें कर सकते हो और actions पे ध्यान दो। याद रखना कोई इंसान मुँह से कुछ नहीं बताएगा। दूसरी चीज तुम्हें क्या करनी है, करंटली भी तुम देख सकते हो प्रेजेंट में इसकी habits क्या है, करंट कैसे दिन जीता है, कितने बजे इसके सोने सो के उठने की आदत क्या है। और तुम्हें यह देखना है क्योंकि तुम्हें समझना पड़ेगा action speak louder than words.
तो तुम्हें यहाँ पे जज कर रहा है इंसान को देखने में कि ड्यूटीज और इनिशिएटिव्स में कितना डिफरेंस है। Initiatives are all the actions that he is taking because he wants to do those things. Duties are all the actions he is taking because he has to do those things. तो अगर आपको कोई लड़की बहुत पसंद आ रही है, बहुत सुंदर है, बहुत क्यूट है, ठीक है भाई, अब वो बकवास तो आपसे कर रही है कि मेरे को गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपेयर कर रही हूँ, मैं बैंक के लिए प्रिपेयर कर रही हूँ, लेकिन आप जब भी फोन में बात करते हो चौबीस घंटे अवेलेबल रहती है। आप पूछते हो अच्छा आज तूने कितने घंटे पढ़ाई किया, एक्चुअली में आपको दिख रहा है हाँ आज मैं आधे घंटे पढ़ी, एक घंटे पहले पढ़ रही थी मैं, तो मैं दिख रहा है उसी टाइम फीलिंग आ रही है यार ये सीरियस नहीं है, वो आएगी, लेकिन तुम क्या कर रहे हो उस मोमेंट में, सुंदर है, एटलीस्ट फ्री है, आप बकवासी कर लेते हैं, तुमने उसके एक्शन से अपनी वो नजर हटा दी। और फिर पता क्या होता है, लोग शादी कर लेते हैं और फिर सडनली रियलाइज करते हैं अब ये तो लेजी है, और फिर फिर लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं, क्योंकि आपके अंदर से रिस्पेक्ट ही नहीं आ रही उस इंसान के लिए, एक intellectual रिस्पेक्ट नहीं आ रही किसी तरह से, आपको लड़ाई हो रही है उस इंसान के एक्चुअल में actions या हैबिट, उसकी जो lifestyle है, रहने का ढंग जो है, तरीका है, तौर है, उससे आपको फिर लड़ाई हो रही है। यार तुम पूरे दिन सोती रहती हो, शादी के बाद होता है कितने लोगों के साथ, काम ही नहीं करती हो, तुम पूरे पड़ी रहती हो, तुम इतना सोती हो, तुमसे ये कहा था करने को, या तुमसे छोटी चीज़ें नहीं होती, बस तुमसे you know हर चीज़ में बस आराम करवा लो। अब एक बात बताओ, क्या तुम अगर थोड़ा ध्यान रख लेते हो, अगर तुम्हें पता है मेरी प्रायोरिटी है, मैं देखना चाहता हूँ जो इंसान मेरे साथ रह रहा हूँ, let's say तुम एक ऐसे इंसान हो जो कि बहुत इंडस्ट्रियस है, राइट, मेहनत करता है, काम करता है, उसको अच्छा लगता है चुस्त होना, लाइफ में एक्टिव रहना, और उसको ऐसा इंसान मिल जाए जो कि पूरे टाइम पड़ा रहे या सोता रहे या फिर आलस बना करे, भाई वहां पे कॉन्फ्लिक्ट रहेगी ना। I hope ये हेल्प करा हो आपको, जितनी लिमिट तक मैं कह रहा हूँ, चाह, चाह रहा था, क्योंकि इस टॉपिक में बहुत ज़्यादा आगे तक जा सकता हूँ, बट इतना भी अगर आप देख रहे हो तो हो सकता है आपको एक ढंग का partner मिल जाए। बाकी आपको अपना टोटल इंटेलिजेंस यूज़ करना है। यहाँ पे समझ लो आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो, आप एक डिटेक्टिव हो, आपको डिटेक्टिव की तरह ही सोचना है, आपको रोमांटिक partner की तरह नहीं सोचना, आपको अपने पीनिस से नहीं सोचना। अगर लौंडे सुन रहे हो तो भाई वहां से मत सोचो, तुम्हारे लग जाएंगे, ठीक है। जिंदगी भर की चीज़ है, चाहे कितनी सुंदर हो, चाहे कितनी प्यारी आवाज़ हो, या फिर चाहे कितना बढ़िया तरह से बात कर रही हो, तुम्हें चूतिया बनाने लगे क्योंकि तुम्हारा जॉब बहुत बढ़िया है, चूतिया मत बनना, दिमाग से सुनो, दिमाग से देखो इसका रूटीन क्या है, समझ गए जो भी बातें कही हैं, दिमाग से सुनो और हंड्रेड परसेंट तैयार रहो, विलिंग रहो। अगर कोई चीज़ नहीं बैठ रही और तुम्हारे दिमाग में शंका आ रही है और डाउट आ रही है तो उसको रिजेक्ट कर सकते हो। राइट partner तुम्हें पहली बार में नहीं मिलने वाला और सुंदरता के बेसिस पे तो घंटा नहीं मिलने वाला। तो सुंदरता प्रायोरिटी रखो, लड़की हो चाहे लड़का हो, जिसको भी मैं कह रहा हूं, जो भी प्रायोरिटीज हैं, बट उसके अलावा आपको समझना है जिंदगी, सुंदरता और पैसा और बढ़िया घर या बढ़िया घराना, चारों चीजों से नहीं चलती, क्योंकि तुम दो roommate बनने वाले हो। roommate में आपकी सबसे बेसिक चीजें जो होती हैं ना, वो आने वाली हैं, क्योंकि तुम लिटरली कमरा शेयर करोगे। तुम इस इंसान के साथ चौबीस घंटे एक तरह से समझ लो लाइफ में बिताने वाले हो, कुछ दिन होंगे इनमें चौबीस चौबीस घंटे बिताने वाले हो, तुम्हारे, तुम you are going to be stuck to this person. So find a person that you enjoy being stuck with, you admire being stuck with, you are intellectually stimulated when you are stuck with that person. समझ रहे हो? You can have conversations.
तुम्हें फील हो कि हाँ हमारा बच्चा होगा तो I trust this human being, he will take care of this person या she will take care of this person, या फिर यू नो एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, हर एक चीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से तुम फील करते हो this is a responsible person, I have chosen a smart human being. I hope help किया तुम्हारी यार।